दोस्तों एक बार एक गुरू अपने शिश्य के साथ कहीं से गुजर रहे थे चलते चलते वो एक खेत के पास से गुजरे खेत बहुत अच्छी जगे पर था वहां की जमीन बहुत उपजाओ थी पर उस खेत की हालत देखके लगता था कि उस खेत का मालिक उस पर जरा भी ध्यान नहीं देता है पूरी तरह से उजार सी हालत थी उस खेत की खेर दोनों को बहुत प्यास लगी थी तो वो खेत के भीच में बने एक टूटे फूटे घर के सामने पहुँचे दरवाजा खटकटाया अंदर से एक आदमी निकला उसके साथ उसकी पत्नी और तीन बच्चे भी थे सभी फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे गुरू ने पानी मांगा उस आदमी ने उनको पानी पिलाया फिर गुरू ने उससे पूछा कि भाई साहाब आपके पास इतना बड़ा खेट है ना वहाँ पर कोई फसल है ना फलो के कोई पेड़ है आखिर आप अपना गुजारा करते कैसे हैं आदमी ने जवाब दिया जी हमारे पास एक भैस है वो काफी दूट देती है उसको बेचके कुछ पैसे मिल जाते हैं और बचे दूट का सेवन करके हमारा गुजारा चल जाता है चूंकि शाम काफी हो गई थी तो गुरू और शिश्य ने रात को वही रुखने का तई कर लिया आधी रात को जब सब गहरी नीन में सो गए तब गुरू ने शिश्य को उठाया और कहा कि चलो चलो हमें अभी यहां से निकलना है पर जाने से पहले हम उस आदनी की भैंस को पहार से गिरा कर मार डालेंगे ऐसा करने का शिश्य का जरा भी मन नहीं था उसे ये बहुत गलत लगा पर वो गुरू की बात को टाल नहीं सका तो वो भैंस को मार कर रात और रात वहां से गायाब हो गए ये बात शिश्य के मन में बैठ गई थी दस साल के बाद वो शिश्य एक सफल आदनी बन गया तो अपनी गलती का पश्चताब करने के लिए और उस आदमी की मदद करने के लिए अपनी कार से उस खेत के सामने पहुंचा पर वहां उसने देखा कि उजार खेत एक शांदार फलो के बगीचे में बदल चुका था टूटे फूटे घर की जगे एक शांदार बंगला खड़ा था जहां एक अकेली भैस बंदी होती थी वहां कई अच्छी नसल की गाय और भैसे बंदी हुई थी शिश्य ने सोचा कि शायद वो परिवार अपनी जमीन किसी को बेच के कहीं चला गया है और ये सोच कर वो वापस लोटने लगा तो उसे कھیतों में वही दस साल पहले वाला आद्मी दिखाई दे गया शिश्य उसके पास पहुँचा बोला शायद आपने मुझे पहचाना नहीं दस साल पहले मैं आप से मिला था फिर वो आदमी बोला नहीं नहीं ऐसा नहीं है मुझे याद है आप और आपके गुरू आये थे उस रात को तो मैं कभी भूली नहीं सकता आप लोग बिना बताये चले गए पर उस दिन ना जाने कैसे हमारी भैस पहाड से नीचे गिर के मर गई कुछ दिन तो समझ ही नहीं आया कि क्या करें पर जीने के लिए कुछ तो करना था सुलकडी काट कर बेचने लगा पैसे आये तो खेत में बुआई कर दी फसल अच्छी हुई तो उसे बेच के फलों के बगीचे लगा दिये काम अच्छा चल पड़ा और आज मैं आस पास के हजार गाओं में सबसे बड़ा फल विया पारी हूँ शिश्य बोला ये काम आप पहले भी तो कर सकते थे तो आदमी बोला तब जिंदिकी बिना मेहनत के गुजर रही थी कोई रिस्क नहीं था तो लगा नहीं के मेरे अंदर इतनी च्छमता है सो कोशिश ही नहीं की पर जब भैस मर गई तो हाथ पाओं मारने पड़े और फाइनली मैं यहां तक पहुँच गया दोस्तों कई बार हम भी परिस्तिफियों के इतने आदी हो जाते हैं कि उसी में जीना शुरू कर देते हैं चाहे वो कंडिशन कितनी भी भुरी क्यों न हो यहां तक कि हम अपनी नौकरी से कई बार इतनी नफरत करते हैं पर फिर भी उसे पकड़े पकड़े जिंदी की बिताने लगते हैं कई बार नए अवसर के बारे में हम बस इसलिए नहीं सोचते क्योंकि पुराने से हमारा दाल लोटी का खर्चा निकल ला होता है हम डरते हैं रिस्क लेने से और सिर्फ इनी वजों से हम कभी अपने फुल पोटेंशल को रियलाइज नहीं कर पाते हम अपनी छमताओं का पूरा उप्योग नहीं कर पाते जिससे हमारी लाइफ कहीं बहतर बन सकती है दोस्तों सोचिए सोचिए कहीं आपकी लाइफ में भी कोई ऐसी भैस तो नहीं है जो आपको एक बेटर लाइफ जीने से रोक रही है आपने कहीं उस भैस को बांध के तो नहीं रखा है और यदि लगे कि ऐसा है तो आगे बढ़िए हिम्मत करिए पर काट के फैक दीजिए उस रस्ची को जो आपको बांध के रखी हुई है दोस्तों आपके पास खोने के लिए सिर्फ वो एक भैस है यानि एक 84 चीज पर पाने के लिए आपके पास सारा जहान है स्काई इस दा लिमिट मैं शेल एंडर सिंग आपका दिन शुब हो